नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के चार मंदिरों में मनाया जाता है सोलह दिनों का नवरात्र। नवरात्र में हर ओर आस्था चरम पर है। बता दें, देवी की उपासना महानवमी के दिन मां सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना के साथ अपनी परिणति तक पहुंचेगी और विजयादशमी के दिन पूजा का विसर्जन होगा। उपासना के माध्यम से शक्ति प्राप्त करने के लिए मां की साधना और भक्ति के कई रंग इस दौरान देखने को मिल रहे हैं। आमतौर पर नवरात्र नौ दिनों का होता है, लेकिन Jharkhand में देवी के चार धाम ऐसे हैं जहां सोलह दिनों का नवरात्र होता है। इसमें लातेहार जिले के चंदवा में स्थित मां उग्रतारा मंदिर, बोकारो के कोलबेंदी मंदिर, चाईबासा के केरा मंदिर और सरायकेला खरसावां के मां पावड़ी के मंदिर में यह परंपरा है। इस मंदिरों में नवरात्र शुरू होने से नौ दिन पहले आश्विनी कृष्ण पक्ष नवमी के दिन जिउतिया पर्व के मौके पर कलश स्थापना होती है। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया कन्या पूजा। नवरात्र की महानवमी पर Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना उर्फ ब्रजेश गुप्ता ने कदमा स्थित आवास पर कन्या पूजन किया। उन्होंने अपने हाथ से कन्याओं को प्रसाद खिलाया और उनका आशीर्वाद लेकर विदा किया। इस मौके पर उनकी पत्नी सुधा गुप्ता ने भी सिर झुकाकर कन्याओं से आशीर्वाद मांगा। इसके बाद पत्रकारों से बातचीत में बन्ना गुप्ता ने कहा कि हम देवी मां से प्रार्थना करते हैं, जो वास्तव में बेटियों को बचाने की परंपरा है वह अक्षुण्ण रहे। अभी अभी पटमदा स्थित पूर्वी सिंहभूम जिला मुख्यालय से करीब 25 किलोमीटर में गर्भपात केंद्र का पता चला। हमने जिले के उपायुक्त व सिविल सर्जन को निर्देशित किया। बड़े पैमाने पर वहां छापेमारी हुई। एक चिकित्सक को जेल भी भेजे हैं। कुर्मी समाज ने फिर आंदोलन की दी चेतावनी। कुर्मी को अनुसूचित जनजाति में सूचीबद्ध कराने को लेकर एक बार फिर से आंदोलन शुरू होगा। इस बार इस आंदोलन के तहत केवल बंगाल में ही ट्रेनें नहीं रोकी जाएगी, बल्कि उड़ीसा व Jharkhand में बृहद पैमाने पर आंदोलन होगा। इस इलाकों में भी रेलवे के परिचालन को पूरी तरह से ठप किया जाएगा। यह निर्णय रविवार की देर रात को पश्चिम बंगाल के झाड़ग्राम में हुई बैठक में लिया गया। बैठक की अध्यक्षता कुर्मी समाज बंगाल के अध्यक्ष राजेश महतो ने की है। बैठक में कुर्मी विकास मोर्चा Jharkhand के अध्यक्ष शीतल ओहदार, कुर्मी सेना के अध्यक्ष ललटू महतो आदि पदाधिकारी के साथ उपस्थित थे। जमशेदपुर के दुर्गा पंडाल में हत्या। Jharkhand के जमशेदपुर स्थित टेलको के सबुज कल्याण संघ दुर्गा पूजा पंडाल के बाहर सोमवार दिन दहाड़े अपराधी रंजीत सिंह उर्फ रंजीत सरदार की हत्या से दुर्गा पूजा में शहर की सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल उठने लगे हैं।
पूजा स्थल के बाहर सर्वाधिक भीड़ वाले स्थान पर रंजीत सिंह की हत्या की गई। वारदात के समय मौके पर अढ़ाई सौ से अधिक लोग मौजूद थे, जो दुर्गा प्रतिमा के दर्शन और मेला घूमने आए थे। वहां पचास से अधिक दुकानें लगी हैं। सभी ने शूटरों को ताबड़तोड़ गोली चलाते देखा, लेकिन भय से कोई पुलिस के सामने नहीं आ रहा। पूजा स्थल और उसके आसपास के इलाके में कमेटी की ओर से सोलह सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। इसके अलावा स्थानीय थाना की ओर से पूजा स्थल पर आधा दर्जन पुलिसकर्मी की तैनाती भीड़ और विधि व्यवस्था नियंत्रण के लिए की गई है। Jharkhand कांग्रेस आदिवासी चेहरे की तलाश में पार्टी। प्रदेश कांग्रेस में आने वाले दिनों में फेरबदल हो सकता है। पार्टी को आदिवासी चेहरे की तलाश है। प्रदेश में पार्टी की कमान किसी आदिवासी नेता को मिल सकती है। राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के बाद Jharkhand कांग्रेस की राजनीति बदल सकती है। छह अक्टूबर को राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनावी प्रक्रिया में नाम वापसी की आखिरी तिथि है। बता दें, केंद्रीय स्तर पर सहमति बनी तो सत्रह को होने वाला चुनाव टल सकता है। इसके बाद प्रदेश कांग्रेस में सरगर्मी बढ़ सकती है। कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की, चाईबासा से सांसद गीता कोड़ा, कालीचरण मुंडा जैसे नेताओं का नाम चल रहा है। पार्टी सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार 2024 को लोकसभा व विधानसभा चुनाव पार्टी नए चेहरे व नई रणनीति के साथ उतर सकती है। गढ़वा में हाथियों ने किसानों की फसलों को किया बर्बाद। Jharkhand में हाथियों का उत्पात लगातार जारी है। ताजा मामला गढ़वा जिले के चिनिया थाना क्षेत्र से सामने आया है। यहां जंगली हाथियों के झुंड ने सोमवार की रात जमकर उत्पात मचाया। इस दौरान हाथियों ने गांव में आधा दर्जन से अधिक किसानों की फसल को रौंद डाला। हाथियों के लगातार बढ़ रहे खतरे की वजह से ग्रामीण खासे डरे हुए हैं और वन विभाग के रवैया पर नाराजगी जताई है। किसानों ने बताया है कि पहले खेतों में हाथियों का एक झुंड पहुंचा और फिर कुछ देर बाद दूसरा झुंड में आ धमका। हाथी पूरा रात फसलों को रौंदते रहे और फिर जंगल की तरफ चल गए। शक्ति के उपासक गोरखा जवानों ने फायरिंग कर देते हैं मां को सलामी। Ranchi में जैप जवान अनोखे ढंग से दुर्गा पूजा करते हैं। यहां गोरखा जवान शस्त्रों की पूजा करते हैं, फायरिंग कर माता को सलामी दी जाती है। बता दें, महानवमी के अवसर पर Jharkhand आर्म्स फोर्स के जवानों की पूजा अपने आप में अनोखी होती है। मां शक्ति के उपासक गोरखा जवान महानवमी के अवसर पर अपने हथियारों की विशेष पूजा करते हैं। माना जाता है कि हथियारों की पूजा करने से वह कभी भी दुश्मनों के सामने धोखा नहीं देते। महानवमी के अवसर पर गोरखा जवान मां के चरणों में हथियारों को अर्पण तो करते ही हैं, साथ ही मां को फायरिंग कर सलामी भी देते हैं। Ranchi, जमशेदपुर और धनबाद में जल्द बनेगा अंतर्राज्यीय बस अड्डा। राज्य के तीन शहरों Ranchi, जमशेदपुर व धनबाद में अंतर्राज्यीय बस अड्डा बनाने की योजना तैयार कर ली गई है। तीनों शहर की डीपीआर तैयार कर ली गई है। कर्नाटक की परामर्शी कंपनी आईडेक ने 150 करोड़ रुपए की लागत से निर्माण की योजना बनाई है।
धनबाद और जमशेदपुर में आईएसबीटी के डीडीपीआर को राज्य सरकार ने अनुमोदित कर दिया है। वहीं Ranchi में नगर विकास विभाग की फिजिबिलिटी कमेटी ने योजना को अंतिम रूप दे दिया है। आईएसबीटी का निर्माण पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड पर किया जाएगा। दुर्गा पूजा में Jharkhand का प्रदूषण स्तर बढ़ा। दुर्गा पूजा के दौरान Jharkhand के कई शहरों के पर्यावरण पर असर पड़ा है। शहरों का प्रदूषण स्तर सामान्य से अधिक हो गया है। Ranchi और जमशेदपुर के प्रदूषण का स्तर तो देश के कई भीड़ भाड़ वाले शहरों से अधिक हो गया है। वैसे पूरे Jharkhand का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स भी देश के इंडेक्स से अधिक चला रहा है। सोमवार को Jharkhand का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 109 रिकॉर्ड किया गया। वहीं पूरे देश का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 103 था। राजधानी का सोमवार को एयर क्वालिटी इंडेक्स अधिकतम एक सौ बासठ तक पहुंच गया था। Ranchi में बना अनूठा रावण, सीएम Hemant करेंगे वध। राजधानी Ranchi में रावण वध की तैयारी कर ली गई है। दशहरा के दिन Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren रावण का वध करेंगे। Ranchi के मोराबादी मैदान में पहली बार रावण कुछ खास नजर आएगा। यहाँ इस बार रावण को नए अंदाज में बनाया गया है। जैसे ही मुख्यमंत्री Hemant Soren उसका वध करेंगे, उसके सिर से तीन रंगों का फुहारा निकलता दिखेगा। यही नहीं, उनकी नाभि से चक्री पटाखे फूट पड़ेंगे। आयोजकों ने इस बार नए अंदाज में रावण को पेश करने की योजना तैयार की है। कोरोना काल के बाद यह पहला अवसर होगा जब इतने बड़े उत्साह के साथ रावण वध होगा। कुर्मी समाज के आंदोलन को जेएमएम जिम्मेदार। एसटी में शामिल करने को लेकर कुर्मी समाज के एक बार फिर से आंदोलन की चेतावनी दी गई है। वहीं इस मुद्दे पर आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि जन आंदोलन करने का अधिकार सबको है, पर इस एक्शन के खिलाफ आदिवासी समाज में व्यापक प्रतिक्रिया भी लाजिमी है। उन्होंने झामुमो पर हमला बोलते हुए कहा है कि कुर्मी कुर्मी महतो को एसटी बनाने के मुद्दे के लिए वे सबसे अधिक दोषी हैं, क्योंकि इस पार्टी ने वोट के लालच व स्वार्थ के लिए कुर्मी महतो जाति को एसटी बनाने के लिए समर्थन देकर भड़काने का काम किया है। झामुमो के सभी सांसद विधायकों ने 8 फरवरी 2018 को Hemant Soren के नेतृत्व में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास को हस्ताक्षरित ज्ञापन भी दिया था। गुमला में भालू के हमला से ग्रामीण घायल। गुमला जिले के भरनो प्रखंड के बाद अब पालकोट प्रखंड में भी भालू ने दस्तक दे दिया है। मंगलवार को पालकोट उत्तरी पंचायत के भैरो टोली गांव निवासी राजेश मुंडा 50 वर्षीय को तीन जंगली भालुओं के झुंड ने हमला कर गंभीर रूप से घायल कर दिया।
घायल अवस्था में लोगों की मदद से राजेश मुंडा को इलाज के लिए गुमला सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। जानकारी के अनुसार मंगलवार सुबह पाँच बजे राजेश मुंडा लालगढ़ मैदान स्थित पुल के पास शौच के लिए गया हुआ था। इसी दौरान पहाड़ से भालुओं का झुंड निकला और राजेश मुंडा पर हमला कर दिया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.